दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तैयार इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत देंगा बढ़ता है बहुत ही दिल्चस्ट मैच हुटा चाहिए ये अब दो और ये हैं वो किलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे एक रोमान्चक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर और ये आ रहे हैं फील्डिंग साइड ये आए सलामी बले बास दर्शक उनका अब ने जा रहा है इस छोर से आगे हैं जाए वा कि भील्डिंग बास पिल्डिंग खील्डिंग 4-3-2-1 इन इन इनकी पहली गेंड का सामना करते हुए अमपायर का इशारा वाइट बॉल इस आकरामग फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियन तरण के साथ गेंड बाजी करनी होगी यहां बहुत ही खराब गेंड और ये वाइट बॉल बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है चुरा लिया है एक रहा है बड़ी आरण नियुक्त के असाथ पल्ले बास अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए बॉल सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेंगास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं बहुत ही आकरामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में यह एक बहुत ही अच्छी रन नीटी हो सकती है अमपार का इशारा नो बॉल बहुत ही दिल्चस्प होगा अगर इन्होंने अभी एक शॉट पिच बॉल डाल दी बल्लेबास को उठा के केल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका चलिए देखते हैं के अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रण इसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वह क्या बात है नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बद्द दिया है कि लिए तरीजी बात है झाल कि वह दिया है झाल कि वह दे टाइए झाल कि अमर्ट प्प्दादाग्प लिए स्ट्री ओवर की शुरुवात यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है अम्पार का इशारा वाइट बॉल जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्चे मारेंगे इस ओवर में गैप में खेल दिया है हां और यह चार रन यह एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अकली गेन कहां मारेंगे कुलंबी पारी खेलने की कोशिश होनी चाहिए बहुत वक्त बचा है इस मैच में जदबाजी की कोई ज़रूरत होनी नहीं चाहिए एला रान तेजी से लेते हुए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई ज़रूरत दूसरी ओवर की शुरूरत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूचबूच और नियंतरन के साथ गेनवाजी करनी होगी यहाँ क्याप में खेर दिया है दो रण की कोशिश होगी यहाँ बहुती नज्दी की मामला बेहतरीन फील्डिंग का प्रदर्शन यहाँ बहुती निराश लग रहे हैं प्रहण क्यां में यहाँ बहुती दो इना अलंजा क्यात क्यांति इना ए्ज रहे झान रह lam catch out हो जाओ, bold हो जाओ लेकिन run out कभी मत हो न अक्सर देखा गया है कि run out match की परिस्तिती बदल देती है अपनी pace में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेन बास को बल्ले बास बहुत आसानी से उन्हें चौके चक्के लगा रहे है और यह चार रण, खूपसूरत तक्नीक का ब्रदर्शन एक बार फिर स्वाग्ट और यह आ रहे हैं दो अमपायर्स फिकेट समाल के खिलना देज गेन बास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियन तरन के साथ गेन बासी करनी होगी यहां बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्ले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉम में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है फील्डिंग में परिवर्दन तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों न इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे चक्का मार देंगे फील्ड प्लेसमेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रवियू रचा रखी है उठा के खेल दिया है क्याप में गई और ये बैतरीन चौका इनके तो पल्ले से सिर्फ चौके और चक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट का हमारे के उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदे नहीं था कि ये छे रन है बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मोका है कई उसे गवा ना बेठे निराश लग रहे हैं मेरी माने ये तो अपने आप फुश्किस मत समझें जो पे गेंदबाज और बल्लेबाज के बीच में गर्मा गर्मी गेंदबाज कुछ कहते हुए बल्लेबाज को और वो कहते हैं जाओ अपनी बॉलिंग कराओ बॉलिंग में परिवर्दन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ टीप पॉइंट पर फिल्डर लगाया है कप्तान ने ओ ऐसा लगता है केन को देखा ही नहीं वहाँ पे पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होने चाहिए है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा केले की कोशिश और पुरी तराच्व और दूसरे कोशिश और पुरी तराच्व गेनबास को ही लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच भूच और नियंत्रण के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां गेनबास की आँखे तो जील की आँखों की तरा हो चुकी है गेनबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे उठा के खेल दिया है गाप में गई और यह बैतरीन चुका एसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बड़ी आलीव कलेबास की पिछले कुछ मैचों में वहती फेर हमी से दुलाई की है एक पास बोलर्स की इनोंने शॉट गेनबास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छेरन एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके है लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करने हुगी अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेनबास को पल्ले बास बहुत आसानी से उन्हें चौके चक्के लगा रहे हैं उठा के खेल दिया है खुबसूरत चौट और यह सीधा बाउंडरी के पार उन्हों टीमों के प्लियर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटिलमेंस के खरहे लाँ शचके लाँ लगाँ आसे मेंचे बनाजोंग दो जाद़ क्या हुआ है कर दो तो है अुआ है अवाँ कि अधिसे अजरोचार को कौके अट्यूबस चूबस्ता चौके लिए हैं